दोस्तों, अगर आप भी कंफ्यूज है कि आपको स्लोविक ब्रांड का मोबाइल होल्डर लेना चाहिए या एक्शन प्रो ब्रांड का, तो दोस्तों आज की वीडियो आपके सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं। आज के वीडियो हम दोनों का डिटेल कंपैरिजन करेंगे ताकि अगर आपको भी कोई कंफ्यूजन है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें। सबसे पहले पॉइंट हम बात करते हैं प्राइस पे, तो आपको स्लोविक का जो ये मोबाइल होल्डर है अमेजोन में अराउंड 320 या 30 रुपये का मिल जाएगा अगर आप इसको ले रहे हैं। और अगर आप एक्शन प्रो का ले रहे हैं अमेजोन से तो आपको अराउंड ये पड़ेगा 220 से 30 रुपये का। तो दोनों के प्राइस में आपको ऑलमोस्ट हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस दिखेगा। बट क्या हंड्रेड रुपीज़ के डिफरेंस में कौन सा वर्थ है लेना वो आपको हम आगे बताते हैं। तो सबसे पहले अगर डायमेंशन की बात करें तो दोनों के दोनों की डायमेंशन एग्जैक्टली सेम है। आपको ऐसा नहीं है कि एक्शन प्रो की डायमेंशन बड़ी मिलेगी या स्लोविक वाले की बड़ी मिलेगी या छोटी मिलेगी, दोनों की दोनों की डायमेंशन एग्जैक्टली एकदम सेम है। अगर साइड से भी दिखाऊं आपको तो साइड व्यू से भी आप देख सकते हैं इस तरीके की डायमेंशन है, और इस एंगल से भी दिखाऊं तो आप देख सकते हैं इस तरीके की डायमेंशन है। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो बिल्ड क्वालिटी मैंने दोनों को ऑलमोस्ट डेढ़ से दो साल से यूज़ कर रहा हूं, दोनों डिफरेंट ट्राईपॉड्स में, और दोनों को मैं मोबाइल के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ करता हूं, दोनों में डिफरेंट मोबाइल लगाता हूं। तो बिल्ड क्वालिटी के मामले में कहूँगा कि स्लोविक वाला टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट अच्छा है कंपेयर टू आपके एक्शन प्रो वाले से। अगर आपको थोड़ा सा दिखाऊँ तो ये देखिए, ये थोड़ा सा भी ब्रेक हो गया है। और अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी कहूँ तो एज it is अभी भी वैसे ही है जैसे मैं अभी इसको एक डेढ़ साल से यूज़ कर रहा हूँ। तो दोनों की अगर बिल्ड क्वालिटी के मामले में कहूँ तो दोनों प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी में आते हैं, मगर थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी जो है वो स्लोविक वाले मोबाइल होल्डर की अच्छी है। अगर ग्रिपिंग की बात कहूँ तो मैं दोनों की ग्रिपिंग अच्छी है, बट अगर आप एक महंगा मोबाइल फ़ोन माउंट कर रहे हैं तो आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस जो है वो स्लोविक वाले में आएगा कंपेयर टू एक्शन प्रो वाले में, क्योंकि थोड़ा सा जब आप इसमें अपने मोबाइल फ़ोन को ओपन करके इस तरीके से माउंट करने के लिए करते हैं तो हल्का से शेक करता है। अभी तो मैंने इसको पूरा एकदम टाइट करके है, बट अगर स्लोविक की बात करूँ तो आपको ऐसा कुछ भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर mobile mount की बात करें तो अगर आप नॉर्मल मोबाइल फ़ोन यूज़ करें तो, तो आप कोई सा भी आंखें बंद करके उठा लीजिए, आपको कोई डाउट नहीं आएगा। बट अगर आप महंगा मोबाइल फ़ोन माउंट कर रहे हैं, मान लीजिए आप आईफोन वगैरह माउंट कर रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्फिडेंस स्लोविक वाले में आएगा कंपेयर टू एक्शन प्रो में। ऐसा नहीं कि मैं एक्शन प्रो की कोई बुराई कर रहा हूँ, बट एक्शन प्रो भी उतना ही अच्छा है जितना स्लोविक है, बट इसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी अच्छी है। तो जब इसमें आप मोबाइल को लगा देते हैं तो आपको थोड़ा फील होगा कि हाँ इसमें प्रॉपर बैलेंस्ड है। बट ग्रिपिंग की बात करें तो दोनों में ग्रिपिंग आपको रबड़ की ग्रिपिंग मिल जाती है और ऐसा कोई आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। अगर रोटेशन की बात करें, ओरिएंटेशन की बात करें तो इसमें आप इसको पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दोनों मोड में रोटेट कर सकते हैं। आप इस तरीके से देखें, सेम चीज़ आप एक्शन प्रो वाले में भी कर सकते हैं, जो आप एक्शन प्रो देख रहे हैं इसको भी आप पोर्ट्रेट या लैंडस्केप में मूव कर सकते हैं। बट एक चीज़ आपको दिखाऊं जो मैंने पहले के वीडियोस में बता रखी है, अगर आपको इस तरीके से दिखाऊं तो आप देखेंगे इसका जो मैकेनिज्म है थोड़ा किस तरीके से वर्क करता है कि इसके जो वाले पंच वाले हैं यहाँ पे इस तरीके से अंदर होल्ड करते हैं और फिर ये रोटेट होता है। तो कई बार मैंने किया क्या है, जब मैंने ट्राई भी किया उसमें मोबाइल को माउंट करने का और उसके ओरिएंटेशन चेंज करने का, जब ये होल्डर Tripod में था तो कई बार हुआ क्या, जब इसमें मोबाइल फ़ोन लगा हुआ था जो थोड़ा वजन में हैवी था और इसको ऐसे रोटेट किया तो एकदम से खुल के ये गिर गया। तो इसलिए मुझे थोड़ा कॉन्फिडेंस जो है हमेशा स्लोविक वाले में ज़्यादा आया है। ऐसा नहीं कि ये हर बार ऐसा हुआ है, ये एक दो बार हुआ, इसलिए यूजली मुझे इस पर ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है। अब इसका मैकेनिज्म दिखाऊँ तो इसका मैकेनिज्म थोड़ा डिफरेंट आप देखेंगे इस पर इस तरीके से पंच वाला नहीं है, इसमें चूड़ियाँ दे रखी जो यहाँ पे अटक जाती हैं इस तरीके से, और आप इसको यहाँ पे रोटेट करके टाइट कर सकते हैं। तो आप अगर इसको मैं हल्का सा भी टाइट करके दिखाऊं, जैसे ये अब ये करके इसको पंच पे लगा देते हैं इसके जो, तो आप देखिए इसको अब मैं कितना भी जोर लगाऊं ये नहीं निकलेगा। तो इसलिए थोड़ा मुझे कॉन्फिडेंस जो मैंने कहा वो पाँच दस परसेंट का इसलिए फ़र्क आ जा रहा है क्योंकि जब आप इसको ओरिएंटेशन चेंज करेंगे तो यहाँ पे वो गिरने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं कंपेयर टू एक्शन प्रो से। बट एक्शन प्रो में बस एक दो बार हुआ, इसलिए मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। बाकी ओरिएंटेशन के मामले में दोनों आप लैंडस्केप पोर्ट्रेट दोनों ओरिएंटेशन में चेंज कर सकते हैं। दोनों का अगर मैक्सिमम साइज़ दिखाऊं कि आप कितना मोबाइल साइज़ इसमें होल्ड कर सकते हैं, तो दोनों को फटाफट कर लेता हूँ। अभी मैं स्लोविक वाले को ओपन कर रहा हूँ कि ये मैक्सिमम कितने साइज़ वाले मोबाइल फ़ोन को होल्ड कर सकता है, तो उसको जल्दी से ओपन करते हैं। फिर मैं एक्शन प्रो वाला भी ओपन करके आपको दिखा दूंगा। तो इसको हल्का सा मैक्सिमम जितना लग सकता है उसमें हल्का सा लगा देते हैं ये। तो ये इसकी मैक्सिमम हाइट है, मतलब ये इस हाइट की अगर चौड़ाई का कोई मोबाइल फ़ोन है, मतलब अगर किसी मोबाइल फ़ोन में कवर भी लगा हुआ है तो उसको ये होल्ड कर सकता है अगर उसकी चौड़ाई इतनी बनती है तो। अब एक्शन प्रो वाले को देख लेते हैं ओपन करके पूरा का पूरा। तो ये पूरा खुल चुका है, इसको भी लास्ट के हल्के से लास्ट पॉइंट में लगा सक देते हैं। तो आप देखें कंपेयर करके, तो आप दोनों के कंपैरिजन में देखेंगे तो दोनों के में अगर आपके मोबाइल की चौड़ाई इतनी है कवर लगाने के बाद भी, तो दोनों के दोनों आसानी से सेम हाइट के मोबाइल फ़ोन को माउंट कर सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि स्लोविक वाला ज़्यादा चौड़ाई वाले मोबाइल फ़ोन को होल्ड कर पाए कर पा रहा है कंपेयर टू एक्शन प्रो से, या एक्शन प्रो वाला ज़्यादा चौड़ाई वाले मोबाइल फ़ोन को होल्ड कर पा रहा है कंपेयर टू स्लोविक से। दोनों के दोनों सेम लेवल पे ही हैं। अगर आपको इस एंगल से भी दिखाऊं तो आप देख सकते हैं सेम ही लेवल पे है। स्क्रू की थोड़ी क्वालिटी की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो स्क्रू की जो चूड़ियाँ हैं वो स्लोविक वाले की ज़्यादा अच्छी है कंपेयर टू आपके एक्शन प्रो से। बट इससे ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं क्योंकि आपको तो अपने मोबाइल फ़ोन को इसमें माउंट करना है और Tripod पे यूज़ करना है। बिल्ड क्वालिटी आपको मैंने बता ही दिया, बिल्ड क्वालिटी के मामले में थोड़ा सा स्लोविक वाला अच्छा है कंपेयर टू एक्शन प्रो से। अब आपको मैं दोनों के दोनों को लगा के दिखाता हूँ Tripod में कि Tripod में लगाने के बाद इसके जो क्वार्टर इंच के स्क्रू होते हैं वो आसानी से फिट हो पाते हैं या नहीं, वो इस चीज़ सेम चीज़ आपको मैं एक्शन प्रो में भी करके दिखाता हूँ। और अगर आप उसको नॉर्मली भी यूज़ करना चाहते हैं, अगर आपको मान लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन के ओरिएंटेशन के बिना इसको यूज़ करना है, तो आप इसको यहाँ से निकालिए।
तो आप इस तरीके से अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी क्वार्टर इंच का आपको स्क्रू वाला मिल जाता है दोनों में, तो आप इसको डायरेक्ट भी अपने Tripod में लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे नहीं है कि अगर आपको इसके बिना यूज़ करना है तो आप नहीं कर पाएंगे, आप इसके बिना भी यूज़ कर सकते हैं। अब जल्दी से इसको मैं Tripod में लगा के दिखाता हूँ कि कितना बैलेंस्ड रहते हैं ये माउंट्स। मैंने Tripod का क्लैंप ले लिया है। बहुत सारे दोस्तों का ये डाउट रहता है कि हम स्लोविक का लें या एक्शन प्रो का लें, वो Tripod में फिट होगा ही नहीं होगा। तो आप किसी भी ब्रांड का Tripod लें, चाहे वो लोकल लें या स्टैंडर्ड ब्रांड का लें, उसका जो क्लैंप होता है उसमें जो यहाँ पे स्क्रू लगा होता है वो क्वार्टर इंच का स्टैंडर्ड साइज़ का ही लगा होता है। ऐसे नहीं है कि आप अगर कोई होल्डर ले रहे हैं तो वो फिट नहीं होगा। आप किसी भी Tripod लें कम ब्रांड का, उसका जो यहाँ पे क्लैंप होता है वो क्वार्टर इंच का होता है। तो सबसे पहले मैं एक्शन प्रो का आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो आप देखेंगे इस तरीके से आप इसको रोटेट करके बैक साइड से क्लैंप को टाइट कर सकते हैं। तो आपका मोबाइल होल्डर इस पर लॉक हो जाएगा और उसको लॉक कर दीजिए तो अब ये एकदम स्टेबल रहेगा। वैसे आपको अब एक बार स्लोविक वाला लगा के दिखाता हूँ। तो इसको स्लोविक वाले को लेते हैं, इसके नीचे भी आपको क्वार्टर इंच का ही मिलता है लगाने के लिए। तो उसको भी टाइट कर देता हूँ यहाँ से। तो इस तरीके से आप इसको लॉक कर दीजिए टाइट करके, तो आप देखिए स्लोविक वाला भी आसानी से लग जाएगा। अब चलिए इसको मैं दोनों के दोनों को एक एक करके आपको Tripod में लगा के दिखाता हूँ कि कितना स्ट्रॉन्ग है दोनों के दोनों, या दोनों में ही दम नहीं है। इस मोबाइल होल्डर में मैंने मोबाइल भी लगा दिया है और इस क्लैम्प को मैंने Tripod पे लगा दिया है। अब आपको एक बार बैलेंस करके दिखाता हूँ कि कितना स्टेबल रहता है। तो जब भी आप इसको मोबाइल को अपने होल्डर पे लगाएं तो हमेशा स्क्रूज को प्रॉपर टाइट रखें, वरना जिस तरीके से आपको अभी मैं टेस्ट करा रहा हूँ और आपने स्क्रूज को टाइट नहीं रखा होगा तो हो सकता है आपका मोबाइल फ़ोन गिर जाए। अब मेरे Tripod में एक और फीचर है जिससे मैं इसके ओरिएंटेशन इस तरीके से चेंज कर सकता हूँ। ओरिएंटेशन को आप देखें तो एक बार इस तरीके से भी दिखा देता हूँ कि कितना स्टेबल रहता है। तो आप देखेंगे मोबाइल फ़ोन इस पर प्रॉपर लगा हुआ है क्योंकि मैंने इसके स्क्रूज को प्रॉपर टाइट करके है और इसकी ग्रिपिंग भी इतनी अच्छी है कि ये मोबाइल फ़ोन को अपने से निकलने नहीं दे रहा है। तो इस चीज़ का आप भी ध्यान रखें, चाहे आप किसी और ब्रांड का भी ले रहे हो, हमेशा स्क्रूज को प्रॉपर टाइट करके रखें। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको इसमें ओरिएंटेशन चेंज करने का भी ऑप्शन मिलता है। अब अगर आप यूट्यूब के वीडियो शूट कर रहे हैं तो आप उसको लैंडस्केप पे कर सकते हैं। वैसे अगर आपको इंस्टाग्राम या फेसबुक के लिए या किसी और चीज़ के लिए भी वीडियो शूट कर रहे हैं तो आप इसकी ओरिएंटेशन को चेंज कर सकते हैं। बस आपको अपने मोबाइल फ़ोन को थोड़ा इसमें बैलेंस करना पड़ेगा। तो उसकी थोड़ी हाइट बढ़ा देता हूँ ताकि आप इस तरीके से वीडियो शूट करेंगे तो उसको प्रॉपर टाइट कर लेते हैं फिर से, ताकि मोबाइल फ़ोन गिरे ना। और यहाँ से भी इसको लॉक कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं आप इस तरीके से आप इसमें जो वीडियोस है पोर्ट्रेट वाले शूट कर सकते हैं। और अगेन ये शेप जो कर रहा है वो क्लैम्प प्रॉपर टाइट नहीं है Tripod में, मगर माउंट पे प्रॉपर मोबाइल फ़ोन लगा हुआ है, इसलिए मोबाइल फ़ोन इससे कभी भी गिरेगा नहीं। अब मैंने एक्शन प्रो वाला जो होल्डर था उसमें अपने मोबाइल फ़ोन को लगा के क्लैंप पे फिट करके Tripod में लगा दिया है। हमेशा जैसे मैं आपको मैंने स्लोविक के टाइम पे भी बताया, इनके स्क्रूज को प्रॉपर टाइट करके रखें, क्योंकि जब मैं अभी स्टेबिलिटी टेस्ट करूंगा तो हो सकता है आपका मोबाइल फ़ोन गिर जाए। तो जब भी इस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन को लगाएं, इसके स्क्रूज को टाइट करके रखें, आप देख सकते हैं कितना स्टेबल रह रहा है। अब आपको जैसे अभी मैंने स्लोविक के टाइम पे टेस्ट करके दिखाया था, आपको ये वाला टेस्ट इस पर भी करके दिखा देता हूँ। तो इसको करते हैं चेंज और आप देखते हैं क्या ये बैलेंस रहते नहीं रहता। तो आप देखेंगे ये प्रॉपर बैलेंस्ड है। बस हमेशा स्क्रूज को टाइट रखें ताकि आपका मोबाइल फ़ोन गिरे ना। अब जैसे मैंने आपको स्लोविक में चेंज करके दिखाई थी ओरिएंटेशन, अब आपको एक्शन प्रो में भी चेंज करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से इसके स्क्रूज को थोड़ा सा पकड़ के रखिए, क्योंकि आपको मैंने पहले जैसे वीडियो में बताया, अगर आप इसके स्क्रू को पकड़ के नहीं रखेंगे मोबाइल फ़ोन को और यहाँ से घुमाएंगे तो ये मोबाइल फ़ोन गिर जाएगा, जो कि इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज था जो मेरे मोबाइल फ़ोन के साथ पहले भी हुआ है। तो इसको पकड़ के रखें एक्शन प्रो के केस में और इसको आप इसकी ओरिएंटेशन को चेंज करके यहाँ से टाइट कर दीजिए, लॉक कर दीजिए। तो अगेन आप अब अपने पोर्ट्रेट वाले इंस्टाग्राम या फेसबुक के लिए वीडियो शूट कर सकते हो। और अगेन इसको भी टेस्ट करा देता हूँ, तो आप देखेंगे आपका मोबाइल फ़ोन गिरेगा नहीं अगर आपने स्क्रूज को प्रॉपर टाइट कर रखा है।
अब कंक्लूजन की बात करें कि आपको सौ रुपये एक्स्ट्रा देके स्लोविक वाला लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ, जो आपने मैंने वीडियो में आपको पहले बता रखी, बिल्ड क्वालिटी हल्की सी टेन टू ट्वेंटी परसेंट अच्छी है स्लोविक की कंपेयर टू एक्शन प्रो से। तो अगर आप महंगा कोई मोबाइल फ़ोन माउंट करने का प्लान कर रहे हैं या करते आ रहे हैं तो उस केस में मैं सजेस्ट करूँगा आप स्लोविक का लीजिए। बट अगर आप नॉर्मल यूज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं मोबाइल होल्डर और लो बजट आपका फ़ोन है, तो उस केस में आप स्लोविक की जगह एक्शन प्रो भी आंखें बंद करके ले सकते हैं। ऐसा नहीं है एक्शन प्रो में कोई प्रॉब्लम है, एक्शन प्रो भी बहुत अच्छा है। मैं दोनों को पिछले डेढ़ से दो साल से यूज़ कर रहा हूँ, मगर एक दो इंसिडेंट्स ऐसे हुए उसके बाद से मैंने स्लोविक पे ज़्यादा ट्रस्ट किया है। अगर आपके उनमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आके क्वेश्चन कर सकते हैं, उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।